So guys, मुझसे बहुत सारे लोग आकर के question करते हैं कि Google Ads का 300 account क्या होता है उसको हम सबी लोग किस तरीके से create करते हैं उसमें कैसे करके हम सबी फ्री में 350 डॉलर का reward ले सकते हैं उसको किस तरीके से use कर सकते हैं और साथे साथ Google जो है 350 डॉलर फ्री में हम लोग को क्यूँ देता है और बहुत साथ लोग को सबी चीज मालूम होने के बावजूत भी वो लोग का जो Google Ads का account है वो create करते ही suspend हो जाता है तो वो क्यूँ suspend होता है उसका मैं full reason देने वाला हूँ और साथ साथ आप सबी लोग कैसे करके उसको fix कर सकते हो और Google Ads का threshold account बिना किसी problem के use कर सकते हो ये वीडियो में जो है मैं आप लोग को बताने वाला हूँ तो अगर आप लोग भी Google Ads का threshold account के बारे में complete detail चाहिए तो ये वीडियो को पूरा आइंड तक जरूर देखिएगा चलिए हम सबी लोग ये वीडियो को start करते हैं तो सबसे पहले हम सबी लोग Google Ads threshold क्या होता है कैसे करके वो work करता है उसको हम सबी लोग थोरा सा जान लेते हैं अब जोए जब आप सबी लोग Google Ads का threshold account क्रियेट करोगे तो पहले ही Google आप लोगों से आपका debit या credit card ले लेता है आप सबी लोग जब अपना debit card या credit card का detail फिल करते हो तभी आप लोग का Google Ads का threshold account क्रियेट हो जाता है और जैसे ही आप लोग का 350 डॉलर आप लोग यूज कर लोगे आपके account में से 350 डॉलर खतम हो जाएगा तब आपके debit card या credit card अपना दिया हुआ है उसमें से automatically 350 डॉलर कट जाएगा और आपके account में फिर से 350 डॉलर का threshold मिल जाएगा तो simply यही तरीकिसे Google आप लोगों को threshold देता है और ऐसे ही करके Google Ads का threshold account प्रीपेंड करता है कि आप लोगों को कितना threshold दिया जाएगा किसी किसी account में आप लोगों को 10 ॉलर मिलता है किसी में 50 ॉलर किसी किसी में 350 डॉलर तक भी मिल जाता है अब जो हम लोग बात कर लेते हैं कि हम लोग कैसे करके Google Ads का जो है 300 एकाउंट को create कर सकते हैं Google Ads का 300 एकाउंट create करना एकदम simple है जैसे हैं आप सब लोग अपना normal Google Ads का account create करते हो same वैसे ही आप लोगों को अपना account create करना है लेकिन जो है उसमें location आप लोगों को United State सेलेक्ट करना है और जो है आप लोगों को अपना Google Ads का currency है उसको USD यानि कि dollar में जो है अपना currency को रखना है जब आप सब लोग Google Ads account को create करते हो तो वहीं पर जो है Google आप लोगों से सभी detail पूछता है कि आप लोग किस country से हो कौन सा time zone आप यूज करोगे और कौन सा currency वगरा यूज करोगे उसी में simply आप लोग यही setting को कर देना है country में United States और जो है currency में USD या फिर dollar आप लोगो रख देना है उसके बाद जो है आप लोग का Google Ads का threshold account जो है maximum लोग क्या करते हैं कि simply 900 जेन करके एक website है वहाँ पे आप सभी लोग simply जाओगे और कोई भी एक बीन को इंटर करोगे और बीन क्या होता है simply मैं आप लोगो को बता दू कि credit card का जो first six digit होता है उसी को जो हम सभी लोग बीन बोलते है आप सभी लोग कोई भी bank का बीन निकाल करके 900 जेन पर रख सकते हो और 900 जेन पर रख होगे तो automatically आप लोगो को जो है आप लोगो को आप सिंपली मिल जाता है तो वह detail को maximum लोग क्या करते हैं कि Google Ads account में add कर देते हैं और अपना account को create करते हैं लेकिन create होते ही गुगल जो है वह account को suspend कर देता है क्योंकि Google को मालूम चल जाता है कि वह जो सीसी है वह जो है कोई real person का सीसी नहीं है उसके पज़से भी आपका account suspend होता है या फिर आप लोगो का जो account है उसमें आप लोगो का नेपाली नंबर या फिर इंडियन नंबर से आपका account बना है या फिर जो country से बिलंग करते हैं वह country का आपका account है और जो आप सब लोग USA का account create कर रहे हो तो वैसे में भी आप लोगो क का एकाउंट सस्पेंट होता है उसको सॉल परने के लिए आप सबी लोग चाओ तो बीपीएन वगएरा यूज कर सकते हो लेकिन कापी हट तक गूगल आप लोग का जो भी बीपीएन यूज कर रहे हो भी डीटेक्ट कर लेता है तो सबसे अच्छा आप सबी लोग के पास जाता है कि जब उन्हों का पूरा एड्स वागएरा रॉन होने के बाद आपका जो एकाउंट हो सस्पेंट हो जाता है उसका सिंप्ली रीजन यही है कि जब आप सब लोग पूरा थी फिप्टी डॉलर को यूज कर लोगे तब गूगल क्या कर आपका जो भी क्रेडिट कर पर डीविट कर जो भी आपने दिया है उसमय से जो है बैलेंस करने कि वह बैलेंस करने के से नहीं कर लिया था है उसलिए आप लोगों का जो गूगल आपके संब्स कर दिया जाता है और इसको चाहो तो अपना खूद का है या फिर मास्टर काड़ा मेरा आपके पास है तो वह यूज कर सकते हो लेकिन वह कार्ड जो है डॉलर कार्ड होना परा आप सभी लोग देखो तो पेटियम पेमेंट स्पैंक भी जो है आप लोगो को को आप सभी लोगो आप गूगल आट्स में यूज कीजिएगा तब तो आपके अकाउंट सस्पेंड नहीं होगा उसके बाद आप सभी लोग सिंपली अपना पेटियम अकाउंट में आईएगा और वहां से इंटरनेशनल पेमेंट उसको सिंपली ओफ कर दीजिएगा उसको होने का बाद जो है आप सभी लोग इजली वह 350 डॉलर यूज कर सकते हो और 350 डॉलर यूज होने का बाद जो है आप लोगो ने जो भी कार्ड गूगल को प्रुभाइट करा है उसमें से बैलेंस डिडॉक्ट करना चाहेगा लेकिन जो आप लोगों इंटरनेशनल पेमेंट आपके अपके पैसा नहीं करतेगा और आप सब लोग बाद में चाहो तो अपना कार्ड को अन लिंक अगरा भी कर सकते हो तो यह तरीका हो सकते है आपके पास अगर खुद का कोई बीजा चार्ड यह पिर मास्टर कार्ड और है तो आप सब लोग उसको भी सिंप्ली यूज के बारे में पूरा डीटेल मिल चुका होगा अगर ऐसा है तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिजिए और अगर आप सब लोग चैनल पर नए आए तो चैनल को भी आप सब लोग सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा